सो हेलो और एक और वीडियो के अंदर आपका स्वागत है। फिलहाल जो ये दो चाबियाँ आप मेरे हाथ में देख रहे हो, ये चाबियाँ हमारी बिलोंग करती हैं इस प्रोडक्ट को। ये है आपके सामने 2024 Kia Carens, ये इसका लग्जरी प्लस वेरिएंट है और ये डीजल के अंदर है और ये ऑटोमेटिक है और कुछ नई नई अपडेट्स के साथ भी है, उनकी भी बातचीत इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं। सो अगर आप प्लान कर रहे थे Kia Carens और कुछ ऐसा प्लान कर रहे थे जिसके अंदर आपको टॉप नॉच सारी चीज़ें मिल जाएं और बिल्कुल टॉप नॉच भी आपको नहीं चाहिए, तो ये वेरिएंट आप देख लेना। बाकी इसकी प्राइसिंग मैं आपको बता देता हूँ, ये आपको कॉस्ट करती है 18.94 लाख रुपीज़ के आसपास एक शोरूम दिल्ली फरीदाबाद के अंदर। और ऑन रोड कीमत की बात करें तो कहीं ना कहीं 22 लैक्स के नीचे नीचे आपको ये मिल जाएगी और ये अपना स्टेट टू स्टेट भी क्वेरी कर सकती हैं चीज़ें। बाकी क्या क्या गाड़ी आपको ऑफर कर देती है उन सभी चीज़ों के बारे में बातचीत करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी ये लुक्स आप देखो क्या शानदार लगती हैं, मतलब बहुत प्रैक्टिकल सा सेगमेंट है ये और इस सेगमेंट के अंदर ही आपको फीचर्स भी इतने अवेलेबल करा देती है गाड़ी, बहुत प्यारी लगती है, स्पेशियस है। और अगर आप कोई सेवन सीटर प्लान कर रहे हो तो डेफिनेटली आप इस गाड़ी की तरफ जा सकते हो। गाड़ी की चाबी से भी स्टार्ट करें तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे दो चाबियाँ मिलती हैं आपको, किया का लोगो यहाँ पे, और यहाँ पे चार बटन्स आपको मिलती हैं क्योंकि ऑलमोस्ट टॉप मॉडल को टच कर जाता है। कुछ फीचर जो है वो नहीं आते हैं इसके अंदर टॉप मॉडल वाले, बाकी ऑलमोस्ट टॉप मॉडल है इसीलिए मैं बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे कंट्रोल्स आप देख सकते हो, डोर्स को लॉक करने के लिए बटन है, अनलॉक करने के लिए बटन है। इस बटन को होल्ड करके रखोगे तो गाड़ी बाहर से स्टार्ट हो जाएगी और इस बटन के थ्रू आप अपना बूट जो है अनलॉक कर सकते हो, खोलना वो आपको मैनुअली पड़ेगा। सेम कीज़ हैं, सेम कंट्रोल्स के साथ हैं और देख लो कुछ इस तरीके से हैं। इनको रख लेते हैं पॉकेट में। प्रोडक्ट की हम बातचीत करें तो ये है इसकी डायमेंशन वगैरह देख लेना कितनी लंबी ऊंची चौड़ी है ये। नीचे की साइड आते हैं यहाँ पे। सो ये फंक्शनल यहाँ पे डी आर एल्स आपको मिलते हैं जो कि इसके इंडिकेटर्स का भी वर्क करती हैं। यहाँ पे रिफ्लेक्टर बेस एलईडी सेटअप आपको देखने के लिए मिलता है अपने हेडलैम्प सेटअप के तौर पे। सामने फ्रंट पार्किंग सेंसर्स हैं चार, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, ऐसे दो वहाँ पे हैं। पूरी फंक्शनल ग्रिल है इसकी, जो ये लिप्स वगैरह आप देख रहे हो पूरे क्रोम के मिलते हैं और ये चीज़ भी जो आप देख रहे हो ये भी आपको पूरी क्रोम की मिलती है। गाड़ी का कलर जो आप देख रहे हो ये ब्लैक है इसका। सो इस पर आपको क्रोम जो है थोड़ा थोड़ा अलग से दिखेगा। सो ये है जी। और साइड में आता है तो ये देख लो कुछ इस तरीके से है इसकी साइड प्रोफाइल। क्लैडिंग की बातचीत करें तो नीचे की जितनी भी लोअर ट्रिम आप देख रहे हो सब भी अपना क्लैडिंग के पार्ट में ही है। अच्छी थिक क्लैडिंग्स दी हुई हैं और रेशियो भी शानदार है और लाइंस जो आप देखोगे एकदम क्लीन है, मतलब कोई भी अनइवन वेव जो यहाँ पे क्रिएट नहीं की गई है, तो थोड़ी स्लीक सी लगेगी आपको जब आप इसको देखोगे। साइड में यहाँ पे आए टायर्स वगैरह की बातचीत करें तो यहाँ पे एम आर एफ के टायर्स हैं। टायर सेक्शन की यहाँ पे बातचीत करें तो two zero five sixty five R sixteen सोलह इंच के कुछ ऐसे हैं मशीन कट अलॉयज, जहाँ पे आगे और पीछे आपको डिस्क ब्रेक ही देखने के लिए मिलेगी। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो ऑलमोस्ट 195 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। बॉडी कलर ORVMs indicators के साथ हैं ये और यहाँ पे कोई 360 डिग्री कैमरा वगैरह नहीं आता है इसके अंदर। प्लेन विंडोज़ हैं, ये पिलर जो है मैट ब्लैक है, क्रोम डोर हैंडल्स है, रिक्वेस्ट सेंसर भी आएगा बट वो दूसरी साइड आपको मिलेगा। और बिडिंग्स के ऊपर आप देखोगे तो ये थोड़ी सिल्वर लाइंस आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। पूरी जो फ्रेम लाइन आप देख रहे हो क्रोम की है जो कि यहाँ से लेके पूरा टिल एंड तक जाती है। रूफ रेल्स यहाँ पे आ जाती हैं, जो ग्लास एरिया है वो काफ़ी अच्छा है, यहाँ पे काफ़ी खुली खुली लगती है। आप इसको अंदर से देखोगे तो।
शार्प एंड एंटीना है, स्पॉइलर है, स्टॉप लैम्प है, डिफॉगर है, वाइपर है, पूरे कनेक्टेड यहाँ पे टेल लैम्प्स मिलते हैं, जलते यही हैं, ये जस्ट कनेक्टेड है। कैरेंस यहाँ पे मेंशन है, किया यहाँ पे मेंशन है और यहाँ पे ऑटो मेंशन है, तो इससे भी आप इसको आइडेंटिफाई कर सकते हो कि ऑटोमेटिक है। और पीछे भी सेम वही चीज़ें हैं। तो नीचे का पार्ट आप जो देख रहे हो पूरा मैट ब्लैक है और इसके ऊपर भी एक क्रोम के जो इंसर्ट्स हैं बहुत प्यारे लग रहे हैं। मतलब ब्लैक कलर के ऊपर थोड़ा थोड़ा क्रोम आपको मिल जाए तो उस पर क्या ही मतलब सोने पे सुहागा वाली बातचीत हो जाती है। और ये अच्छे अमाउंट में दिया हुआ है, ऐसा नहीं है कि गाड़ी पे पूरी पे क्रोम ही क्रोम है या फिर जस्ट ना बराबर दे दिया। बहुत अच्छे तरीके से जगह जगह पे जो दिया वो अच्छा दिया है। चार पार्किंग सेंसर्स हैं पीछे की तरफ भी। और इसका जो और लोअर पार्ट है ये एकदम ग्लॉसी ब्लैक है। यहाँ पे कैमरा की प्लेसमेंट आपको मिल जाती है। बूट की बातचीत करते हैं। सो यहाँ पे आपको एक मैग्नेटिक बटन मिलती है, इसे प्रेस करके आप अपना बूट जो है वो एक्सेस कर सकते हो। और अभी चलें अंदर तो ये सीट जब कुछ इस तरीके से आप यूज़ करोगे तो यहाँ पे डिसेंट स्पेस आपको मिल जाएगी ऑलमोस्ट ढाई सौ लीटर्स के आसपास की। बाकी अगर जब आप इसको यूज़ नहीं कर रहे हो थर्ड रो को, ये सीट जब आप आगे की साइड रिक्लाइन कर लेते हो तो ऑलमोस्ट 530 लीटर्स की बूट स्पेस बन जाती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा हो जाती है। बाकी अगर आप इसको सेवन सीटर के हिसाब से देख रहे हो और आपको ये तीनों रो एक्सेस करनी है हर बार जब भी गाड़ी आपकी चलती है तो बहुत कंफर्टेबल रहने वाली है इसकी थर्ड रो, अगर आप किसी भी दूसरी गाड़ी से इसको कंपेयर करते हो तो। पीछे भी यहाँ पे टाइप सी पोर्ट्स आपको दिए हुए हैं, जो कि आजकल की डिमांड है, बिल्कुल सही तरीके से यहाँ पे दिए हुए हैं। कप होल्डर्स हैं दोनों ही साइड और यहाँ पे भी चार्जिंग पोर्ट आपको मिल जाता है type C. Roof mounted AC vents हैं पीछे वाली रो के लिए अलग से अलग से रीडिंग लाइट भी दी हुई है। ऐसा नहीं है कि आपको जस्ट हल्की सी लाइट आएगी उसी पे डिपेंड है ना, कुछ भी ऐसा नहीं है। और ये थीम वगैरह आप देख सकते हो, बढ़िया। अभी चलते हैं गाड़ी के अंदर और हाँ ये भी देख लो, यहाँ नीचे की साइड यहाँ पे बस थोड़ी सी स्पेस आपको एक्स्ट्रा मिल जाती है, टूल किट वगैरह है आपकी। जो स्पेयर व्हील है वो गाड़ी के नीचे है यहाँ की साइड, ये आप देख सकते हो। बाकी इसको कर लेते हैं एक सेकंड बंद और अभी चलते हैं गाड़ी के इंटीरियर में। इंटीरियर आपको चेकआउट करा देता हूँ। और ये देख लो यहाँ पे ड्राइवर साइड आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। दरवाज़ों में वेट है और साइज़ में भी काफ़ी बड़ी लगती है, मज़ा आ जाएगा आपको। बाकी यहाँ पे आपको देखिए क्या हो गया, मेन लाइट आती है गाड़ी के अंदर, ये अपना नीचे की साइड जल रही है यहाँ पर, ये यहाँ पे भी जलती है बढ़िया एकदम। डोर पैनल्स की बात करते हैं तो ये ब्लैक नहीं है फर्स्ट ऑफ ऑल, ये थोड़ा सा डार्क ब्लू जैसा है कुछ। यहाँ पे सिल्वर ट्रिम है, ग्लॉसी पैनल्स हैं, सिल्वर डोर लिवर, चारों पार विंडोज़, विंडोज़ के लॉक है यहाँ पे। लेफ्ट साइड विंडो जो है वन टच अप डाउन भी मिलेगी। ये डोर्स के लॉक यहाँ पे हैं, ओ आर ई एम्स के इलेक्ट्रिकल कंट्रोल्स हैं, इन्हें आप यहीं से फोल्ड एंड फोल्ड एडजस्ट कर सकते हो। और यह है कुछ इस तरीके से सारे कंट्रोल्स। बॉस की यहाँ पे ब्रांडिंग मिलती है, मतलब जो सेटअप है वहाँ पे आपको बॉस का देखने के लिए मिलेगा। स्पेस यहाँ पे अच्छी खासी मिल जाती है, तीन बोतल होल्डर्स हैं, अम्ब्रेला होल्डर भी है और सिक्स वे मैनुअल एडजस्टेड यहाँ पे सीट मिलती है। फुल्ली लेदर पोस्ट यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलती है और ये वेंटिलेटेड सीट्स आपको देखने के लिए मिलती है यहाँ पे।
और यहाँ पे कोई सनरूफ नहीं है, तो मैं कह रहा था वो स्टार्टिंग में ऑलमोस्ट टॉप मॉडल जैसा, बट टॉप मॉडल है नहीं है। सो ये इसी वजह से मैं कह रहा था यहाँ पे सनरूफ नहीं है इस वेरिएंट के अंदर। बाकी यहाँ पे इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन है, आइडल स्टार्ट स्टॉप वाली बटन है, ट्रैक्शन कंट्रोल के बटन, लाइट लेवलिंग डायल, और यहाँ पे थोड़ी सी स्पेस आपको मिल जाती है अपना कॉइन वगैरह जो आपको रखने हो आप यहाँ पे रख सकते हो इजीली। बाकी फिट एंड फिनिश की बात करें या फिर क्वालिटी की बात करें तो गाड़ी बहुत प्रीमियम फील होती है, आप कंपेयर कर लेना किसी से भी। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे फ्यूल लिड खोलने का लेवर, बोनट खोलने का लेवर ये रहा, नीचे दो ही पेडल्स हैं, डेड पेडल के लिए यहाँ पे अलग से प्लेसमेंट आपको दी हुई है। और अभी बातचीत करते हैं गाड़ी के इंटीरियर के बारे में। सो, बहुत प्रैक्टिकल सा सेगमेंट है ये, मतलब एक ऊंची गाड़ी वाली जो फील है वो भी आपको ये दे देता है, और स्पेस भी इसमें आपको मिल जाती है, फीचर्स भी आपको इसमें मिल जाते हैं। इस ही वजह से ये गाड़ियाँ बहुत बिकती हैं। और ये तो मतलब भाई बहुत डिमांडिंग कार है मार्केट के अंदर, आप चेक करते हो। उसके बेस वेरिएंट्स वगैरह जो हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है अगर आपको टॉप एंड टेन तक नहीं जाना है इसमें। आगे बढ़ते हैं, इस बटन को मैं एक बार दबा देता हूँ तो इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन इसके अंदर आपको मिल जाती है। इसको मैं एक बार दबा देता हूँ, यहाँ पे थोड़ी सी लाइट आ जाती है, स्टीयरिंग व्हील अपना अनलॉक हो जाता है, इंफोटेनमेंट सिस्टम यहाँ पे जो है ऑन हो जाता है, गाने वाने आप इस सिचुएशन में अपने प्ले कर सकते हो। और ये देख सकते हो बहुत बढ़िया सा इसका जो इंटरफेस है वो मिलता है, और स्मूथ है। अभी तो इसके ऊपर ये जो रैप है वो लगा हुआ है, बाकी फिर भी स्मूथ है। इसकी बातचीत करेंगे एक सेकंड में। और जब सेकंड टाइम मैं इसको ऑन कर देता हूँ तो ये देख लो, गजब, ये मतलब प्रॉपर यहाँ पे डिजिटल आपको देखने के लिए मिलता है। बढ़िया इंटरफेस हो चुका है एकदम ज़बरदस्त। यहाँ पे ये फुल्ली डिजिटल आपको देखने के लिए मिलता है क्लस्टर, और बढ़िया है यहाँ पे नंबरिंग वगैरह जो आप देखोगे बहुत एक्यूरेट है। और ये एनालॉग डायल जैसे यहाँ पे जो है एनिमेशन दी हुई है जो कि प्यारी लगती है। 220 की टॉप स्पीड मार्किंग है, 6000 तक की आरपीएम है, बीच में ये एमआईडी है। यहाँ पे गाड़ी से रिलेटेड जितनी भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको देखने के लिए मिलेंगी, डायरेक्शन वगैरह, ये यूरिया का लेवल जो है डीईएफ का मतलब कि, और जितनी भी सारी चीज़ें यहाँ पे हैं वो आपको मिल जाएंगी। आउटसाइड टेम्परेचर, कितने किलोमीटर गाड़ी चली है, इकोनॉमी क्या निकाल के दे रही है वगैरह वगैरह सब यहाँ पे आपको मिलेगी। बाकी ये डिजिटल मिलता है आपको, और फुल्ली डिजिटल है, ऐसा नहीं है कि विंग्स वगैरह खुलते हैं वो वाला सिस्टम नहीं है, पूरा चेंज है यहाँ पे। और यही है सीट बेल्ट रिमाइंडर्स वगैरह वो भी आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ आते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाते हैं वाइपर्स कंट्रोल, ऑटोमेटिक यहाँ पे वाइपर्स आपको मिलते हैं। हेडलैम्प्स और इंडिकेटर्स की बात करें तो यहाँ पे ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स भी आपको मिल जाते हैं। पैडल शिफ्टर्स आते हैं, यहाँ पे माइनस का है, यहाँ पे प्लस का है। और स्टीयरिंग की बातचीत करें तो यहाँ पे आपको मिलता है एक मल्टी फंक्शन स्टीयरिंग व्हील, जो कि आपको मतलब अलग टोन में मिलेगा। ये भी ब्लैक नहीं है, थोड़ा सा ब्लू टिंट कैसा आता है। यहाँ पे फ्लैट बॉटम है, ये कैरेंस यहाँ पे मेंशन है। छह एयरबैग गाड़ी के अंदर आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे अपने इंफोटेनमेंट सिस्टम के कंट्रोल है, क्रूज कंट्रोल यहाँ पे आपको मिल जाता है। एडजस्टमेंट की बात करें तो टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिलेंगे, बस एक हाथ से नहीं हो रहे, बाकी दोनों ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। इसको एक सेकंड कर देते हैं यहीं पे लॉक। डैशबोर्ड दिखाता हूँ एक सेकंड में। ऊपर की साइड आप चलोगे तो यहाँ पे कोई सनरूफ नहीं है इसके अंदर, बाकी थोड़ी सी लाइटर शेड की तरफ है इसकी रूफ भी, तो मतलब नीचे का पार्ट और ऊपर का पार्ट मिलके बहुत बढ़िया सा जो है रिफ्लेक्शन गाड़ी के अंदर क्रिएट कर देते हैं।
ये पैनल जो है एकदम ग्लॉसी ब्लैक है, और हाँ ये तो मैंने आपको दिखाया ही नहीं। यहाँ पे वैनिटी मिरर है, एयरबैग यहाँ पे बैजिंग मिल जाती है, सनग्लास होल्डर की प्लेसमेंट है, और यहाँ पे आप देखोगे तो कुछ इस तरीके की मिलती है yellow light, seat belt reminders यहाँ पे आपको दिए हुए हैं प्रॉपर तरीके से, मतलब जो भी बंदा सीट बेल्ट नहीं लगाएगा उसकी नोटिफिकेशन यहाँ पे आपको दिख जाएगी एक डॉट के थ्रू। बाकी यहाँ पे टिकट होल्डर की प्लेसमेंट आपको मिल जाती है। एक स्मार्ट I R V M है यहाँ पे, किया कनेक्ट के साथ है, रोड साइड असिस्ट वाली बटन है, एस ओ एस की बटन यहाँ पे आपको मिल जाती है। और यही है जी सारी चीज़ें। डैशबोर्ड की बातचीत करें तो लेआउट जो है बहुत प्यारे हैं। थोड़ा सा इस तरीके से टिल्ट है ये डिस्प्ले, तो उसकी वजह से आपको लगेगा कि रिफ्लेक्शन ज़्यादा आएगा, बट ऐसा कुछ नहीं है, सारी चीज़ें विजिबल हैं। एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ आता है और नेविगेशन वगैरह, phone phone projection, voice memo, climate वगैरह सब कुछ यहाँ से आप कर सकते हो अपना बढ़िया। नीचे एक साइड फिजिकल नॉब्स भी आपको मिल जाते हैं थोड़ा प्रैक्टिकल यूज़ के लिए। बाकी ये जितने भी कंट्रोल्स आप देख रहे हो टच में है। एसी वेंट्स यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से मिलते हैं, बढ़िया तरीके से एकदम मर्ज किए हुए हैं। हैजार्ड लाइट की बटन है, ये यूनिट आपको प्रॉपर टच में मिलती है, मतलब ये देखो ये पूरा का पूरा टच में है भाई। ये कुछ इस तरीके से एसी यहाँ से आप ऑन कर सकते हो, यहाँ से आप ऑफ कर सकते हो। बहुत प्यारा टच है, मतलब ऐसा नहीं है कि ज़्यादा आपको हाथ पैर मारने, सिंपली हल्का सा टच करोगे उसी से मतलब ये कर लेता है अपना काम। बाकी नीचे की साइड आप आते हो तो यहाँ पे एक यूएसबी पोर्ट है, एक टॉय का चार्जिंग सॉकेट है, टाइप सी पोर्ट है, अपना जो फ्रंट की वेंटिलेटेड सीट्स आती हैं उनके यहाँ पे कंट्रोल्स आपको मिल जाते हैं। फ्रंट पार्किंग सेंसर्स को ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पे बटन दी हुई है, हिल डिसेंट कंट्रोल है, ड्राइव मोड्स के लिए यहाँ पे बटन आपको मिल जाती है, और पार्किंग वाली बटन यहाँ पे आपको मिल जाती है, इसे दबा के आप अपना पीछे का व्यू जो है वो ले सकते हो। तो ये है सारी चीज़ें, और मैं इसको एक सेकंड बंद कर देता हूँ और आप ये देख लो यहाँ पे एम्बिएंट लाइट आपको मिल जाती है पूरी नीचे की साइड से यहाँ से, जो कि रात के टाइम शायद थोड़ा ज़्यादा आपको समझ में आएगी। यहाँ की बातचीत करें तो यहाँ पे वायरलेस चार्जर आपको मिल जाता है, और ये कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक automatic gear lever P R N D S के यहाँ पे सिंबल्स आपको मिलते हैं, और यहाँ पे मतलब एम्बिएंट लाइट मिलती है भाई इसके चारों तरफ, बहुत बढ़िया, मतलब कुछ तो यहाँ पे चेंज हुआ है वो आपको दिख जाएगा। यहाँ पे वेंटिलेटेड कप होल्डर्स आपको दिए हुए हैं, बहुत बढ़िया, हैंड ब्रेक है सिल्वर टिप के साथ, आर्म रेस्ट है, और इसको भी आप यूज़ कर सकते हो कुछ इस तरीके से, देख लो ये ट्रे आप हटा सकते हो ईजिली, कोई दिक्कत नहीं है, फुल्ली लेदर रैप्ड है ये। और यहाँ की बातचीत करें सो ये आप देख सकते हो अच्छी खासी स्पेस यहाँ पे भी आपको मिल जाती है बढ़िया, और यहाँ पे एक कप होल्डर आपको मिल जाता है शानदार सा। सो ये हैं सारी चीज़ें, कुछ रह जाए तो प्लीज़ मुझे पूछना कमेंट्स में। और अभी चलते हैं गाड़ी की रेयर सीट पे, वहाँ क्या स्पेस है, क्या कंट्रोल्स हैं और कंफर्ट कैसा है वो आपको बता देता हूँ अगर फटाफट से। यहाँ से कुछ रह जाए तो प्लीज़ कमेंट्स में पूछ लेना। सो अभी चलें गाड़ी की रेयर सीट पे और उसकी बातचीत करते हैं। तो उससे पहले डोर पैनल आप देख लो, अब आपको शायद थोड़ा समझ में आएगा कलर इसका कैसा है। ये ब्लैक नहीं है, ब्लैक ये है, और इसमें इसमें आप दोनों में फ़र्क देख सकते हो। कंपनी फिटेड यहाँ पे आपको कर्टन्स मिल जाते हैं और काफ़ी बड़ा डोर पैनल है। और इसका एडवांटेज आपको जब मिलता है जब पीछे वाला बंदा जो है एक्सेस करना चाहे पीछे वाली सीट को, तो इस सीट जो है जब आगे की साइड हो जाती है तो यहाँ पे अच्छी खासी स्पेस आपको मिल जाती है। सो ये एक चीज़ यहाँ पे है। बाकी सिल्वर डोर लेवर है, ये ग्लॉसी ट्रिम है, जो भी आप वाइट पोर्शन देख रहे हो सब ग्लॉसी ट्रिम है, थोड़ा स्क्रैच वगैरह ना लग जाए, फिंगरप्रिंट्स ना आ जाए, इसलिए यहाँ पे ये रैप की हुई है। बाकी यहाँ पावर विंडो कंट्रोल है, बॉस की यहाँ पे भी आपको ब्रांडिंग मिल जाती है, फुल्ली लेदर वर्क आपको मिलता है, एम्बिएंट लाइट यहाँ पे भी आपको दी हुई है, और ये नीचे बोतल होल्डर्स वगैरह आपको मिल जाते हैं। सो ये है कि सारी चीज़ें। अभी चलते हैं गाड़ी के अंदर और अंदर की बातचीत करते हैं कि अंदर से गाड़ी आपको क्या क्या चीज़ ऑफर कर देती है।
सो ये देख लो। सो, आपको मतलब आपके यूज़ अलग अलग तरीके के हैं, बट गाड़ी आपको एक चाहिए तो ये आप डेफिनेटली प्लान कर सकते हो। थोड़ा एक एसयूवी वाला फील भी आपको देती है, थोड़ा ऊंचा आप इसमें बैठते हो, स्पेस अच्छी खासी मिल जाती है, तो एक बढ़िया सा मतलब एक बड़ी कार वाली फील भी आपको देती है, कंफर्ट ज़बरदस्त मिल जाता है, तो एक सेडान वाली चीज़ भी आपको यहाँ पे फील हो जाएगी। तो तीनों चारों चीज़ों का एक बढ़िया सा कॉम्बिनेशन है। पाँच नौ मेरी हाइट है, ये सीट ऑलमोस्ट मैं मेरी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर गया हूँ, मतलब डिसेंट तरीके से अगर मुझे चलानी हो कि सातों के सातों बंदे इसके अंदर बैठे हैं तो इस हिसाब से मैं बैठूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो अपना मेरे पास फिर भी इतना लेग रूम है, कोई दिक्कत नहीं है। थाई रूम में तो कोई इशू ही नहीं है। हेड रूम आप देख लो कितना है मेरे पास, मैं बढ़िया आराम से यहाँ पे बैठा हुआ हूँ। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो एयर प्योरीफायर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। ये कुछ इस तरीके से सीट्स के पीछे है, सीट्स के नहीं एक्चुअली सीट के पीछे है यहाँ पे। तो ये कुछ इस तरीके से यहाँ पे पॉकेट मिल जाती है दोनों सीट्स पे। यहाँ पे ट्रे आपको मिलेगी अगर कुछ रखना हो, कप होल्डर्स है यहाँ पे, अगर कुछ खा रहे हो तो आप ईजिली यहाँ पे रख के खा सकते हो आराम से। रियर एसी वेंट्स के यहाँ पे आपको कंट्रोल्स मिल जाते हैं, मतलब डायल मिल जाता है यहाँ पे आपको एयर फ्लो कंट्रोल करने के लिए। दो टाइप सी पोर्ट्स यहाँ पे भी मिल जाते हैं। स्पेस वगैरह यहाँ पे हम ना बराबर है, ना बराबर क्या है ही नहीं है, तो कारपेट ही है इसका। तीन बंदे बड़े आराम से यहाँ पे बैठ जाएंगे। और ये इसका आर्म रेस्ट है, अब ये फाड़ना पड़ेगा नहीं तो मैं आपको दिखा भी देता करके। यहाँ पे बीच में आर्म रेस्ट आपको मिल जाता है। अगर यहाँ पे दो बंदे बैठे हैं तो आर्म रेस्ट का यूज़ करो, तीन बैठे हैं तो कुछ इस तरीके से पीछे की साइड चला जाए। बाकी पीछे की स्पेस की बात करें तो यहाँ पे भाई साहब गजब का स्पेस मिलता है। मतलब इस गाड़ी के अंदर मैं वो चीज़ नहीं कहूँगा कि ये जस्ट बच्चों के लिए बनी है, यहाँ पे एडल्ट भी आराम से बैठ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है जिस प्राइस पॉइंट पे गाड़ी आती है। बाकी ये है यहाँ से सारी चीज़ें। ऊपर की साइड देखो तो एक दो और ये तीन ग्रैब हैंडल्स यहाँ पे आपको मिलते हैं। इधर की साइड आपको एक हुक भी मिल जाता है और यहाँ पे कुछ इस तरीके से रीडिंग लाइट मिलती है येलो कलर की, ऐसी ही एक पीछे भी मिल जाती है आपको। और यहाँ पे रूफ माउंटेड एसी वेंट्स आपको मिल जाते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः एडजस्टेड हेडरेस्ट भी आपको दिए हुए हैं। स्पेस में कोई कमी नहीं है गाड़ी में, देखो इसमें तो मैं कंप्लेन करूंगा नहीं बिल्कुल भी। और ये पीछे से देख लो कुछ ऐसा दिखता है डैशबोर्ड का व्यू। यहाँ से कुछ रह जाए तो प्लीज़ पूछना कमेंट्स में। अभी इसका इंजन कंपार्टमेंट आपको चेकआउट करा दूंगी, इंजन कंपार्टमेंट के अंदर क्या मिलता है और किस तरीके की पावर फिगर से आपको डेवलप करके दे देती है गाड़ी। सो बात करें गाड़ी के इंजन कंपार्टमेंट के बारे में तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आप देख लो कुछ इस तरीके की इंसुलेशन पैडिंग भी आपको यहाँ पे मिल जाती है और फिटिंग वगैरह भी अच्छे तरीके से यहाँ पे की हुई है, तो एक प्लस पॉइंट इसके लिए। बाकी इंजन की यहाँ पे बातचीत करें तो नो डाउट इस इंजन का कोई तोड़ नहीं है, बहुत ही ज़्यादा ट्रस्टवर्दी इंजन है और लाखों लोग इस इंजन को चला भी रहे हैं और अच्छे तरीके से चला रहे हैं और इसके दीवाने हैं भाई, मतलब ज़बरदस्त। यहाँ पे C R D I sixteen V one point five litres का फोर सिलेंडर डीजल इंजन ये गाड़ी आपको ऑफर कर रही है, जो कि आपको डेवलप करता है one one four B H P, two five zero N M का टॉर्क, फोर्टी फाइव लीटर्स के आसपास की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आती है, जिससे मान के चलो पंद्रह से सोलह की माइलेज कंपनी क्लेम कर देती है अच्छे तरीके से। बाकी इसके फ्लूइड्स वगैरह हैं, आप देख सकते हो सारी चीज़ें, बैटरी प्लेसमेंट, फ्यूज बॉक्स वगैरह वहाँ पे है और ये हैं सारी चीज़ें। और एक सेकंड इसको बंद कर लेते हैं, फिर मिलते हैं फटाफट से। तो ये थी आपके सामने Kia Carens, इसका लग्जरी प्लस वेरिएंट था और बहुत ही शानदार मतलब गाड़ी मुझे लगती है ये। मैं टॉप मॉडल की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूँ इसके बेस वेरिएंट की भी। सो, अगर आपको चाहिए कुछ ऐसा कि फीचर्स आपको डिसेंट मिल जाए, स्पेस अच्छी मिल जाए, एक अच्छी बड़ी सी दिखने वाली आपको गाड़ी मिल जाए, तो आप इस गाड़ी को प्लान कर सकते हो। बहुत प्रैक्टिकल सी गाड़ी है, स्पेस के मामले में भी, कंफर्ट के मामले में भी और फीचर्स के मामले में भी। बाकी आपके क्या ओपिनियन है मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना इस गाड़ी के बारे में।
बाकी ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये गाड़ी आपको कैसी लगी बताना कमेंट्स में। अच्छी लगी तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना, और हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।